तरबूज के छिलके की कैंडी बन जाने के बाद ऊपर से एकदम ड्राई हो जाती है, पर खाने में ये अभी भी सॉफ्ट लगती है।
Hello friends, welcome to Seema smart kitchen. हम तरबूज तो खा लेते हैं पर उसका छिलका फेंक देते हैं। आज हम देखेंगे इसके छिलके से कैंडी कैसे बना सकते हैं। आइए बनाते हैं तरबूज के छिलके से कैंडी।
आप इस वीडियो को पूरा देखिए और सिर्फ 2 इंग्रेडिएंट से बनाइए तरबूज के छिलके की कैंडी। ये है कैंडी के इंग्रेडिएंट। तरबूज के बचे हुए छिलके को अच्छे से धो लेना है और इस तरह से इसके छोटे टुकड़े कर लेना है। आप चाहें तो इसे छील सकते हैं पहले और फिर कट करें, पर इस तरह से छीलने में आसानी होती है, इसलिए मैं इस तरह से छील रही हूँ। देखिए कितने आसानी से छिल गया है। छोटे छोटे पार्ट छीलना आसान हो जाता है। आप चाहे तो पोटैटो पीलर से भी इसे छील सकते हैं। इस तरह से सभी छील के रख लीजिए। अगर छिलके में लाल वाला पार्ट बहुत ज़्यादा है तो ही निकालें, थोड़ा बहुत अगर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इसे रहने दें। क्लीन हो जाने के बाद और छील लेने के बाद ये ½ kg बचा है। इसमें मैंने आधा कप पानी डाल दिया है और उबलने के लिए रख दिया है। 5 मिनट तक इसमें उबाल आने दीजिए, बीच बीच में चला लीजिए। 5 मिनट के बाद में फ्लेम को बंद कर देना है और ढक के छोड़ देना है और 5 मिनट के लिए। 5 मिनट में ये थोड़ा सा और ज़्यादा कुक हो जाएगा। देखिए इस तरह हो गया है। अब 5 मिनट इसे ढक के रहने देना है। अब एक छन्नी में डाल दीजिए और एक्स्ट्रा पानी निकाल लीजिए और थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। ठंडा हो जाने के बाद हम इसे डबल से चाशनी में कुक करेंगे। इसके लिए मैंने ½ कप चीनी ली है और इसमें 0.75 कप लगभग पानी डाल दिया है। पानी कम या ज़्यादा हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। इसमें उबाल आने दीजिए। जैसे ही चीनी पिघल जाए इन छिलकों को इसमें डाल दीजिए। छिलके डाल लेने के बाद लो टू मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट तक कुक करना है या फिर इस तरह का कलर चेंज होने तक इसको कुक कर लेना है और फिर ढक के और 5 मिनट के लिए रहने देना है। देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। इस स्टेज पे फ्लेम को बंद कर देना है और थोड़ा सा ठंडा होने देना है। ठंडा हो गया है। अब इसके 2 पार्ट कर रही हूँ क्योंकि मैं 2 कलर में बना रही हूँ। अगर आप 3 कलर में बनाना चाहते हैं तो 3 पार्ट कर लीजिए और अपना मनपसंद कलर इसमें मिला लीजिए। बॉईल करते समय या फिर इस समय इसमें 2 to 3 drop vanilla essence या फिर अपना मनपसंद एसेंस इसमें डाल सकते हैं।
इसमें मैंने ड्राई Food Colour डाला है रेड और मिला दिया है। अब हम दूसरे में डालेंगे ग्रीन Food Colour. मेरे पास ग्रीन Food Colour नहीं है, इसलिए मैं 2 to 3 drop blue food colour की और 1 to 2 drop yellow food colour की डाल रही हूँ। दोनों को मिला के ग्रीन कलर बन जाएगा। आपके पास कोई और कलर हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब इसी तरह इसे 3 से 4 घंटे के लिए ढक के रहने देना है। 4 घंटे बाद आप देखेंगे एकदम डार्क कलर हो गया है। अब इसे किसी छन्नी पे निकाल लेना है, पर दोनों को अलग-अलग निकालें, नहीं तो एक दूसरे का कलर लग जाएगा। और आधे घंटे के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है। इसकी जो एक्स्ट्रा चाशनी है वो छन्नी में से नीचे गिर जाएगी। बची हुई चाशनी को आप शेक बनाने में या जूस बनाने में यूज़ कर सकते हैं। एक्स्ट्रा चाशनी निकल जाने के बाद आप इसे प्लेट में डाल लीजिए और फैन में लगभग 1 से 2 दिन आप इसे सूखने दीजिए। ऊपर से छन्नी रख दीजिए, ये ऊपर से ड्राई हो जाएगी, या तो फिर आप इसे फ्रिज में भी ऐसे ही रख सकते हैं। वाह, देखिए परफेक्ट कैंडी तैयार है। ये खाने में भी बहुत अच्छी है। इतनी सूख जाने के बाद एयर टाइट कंटेनर में भर के आप फ्रिज में 2 महीने तक इसे रख सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने वैल्यूएबल सजेशन ज़रूर दीजिए। और अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, न्यू अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। Thanks for watching. Bye bye.